हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं indrapal और मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा बहुत ही इंपॉर्टेंट plugin के बारे में, जो कि है Pin Code Checker. जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आपने बड़ी बड़ी वेबसाइट्स पे देखा होगा, जैसे कि फ्लिपकार्ट, मिंत्रा, अमेजोन या फिर किसी दूसरी वेबसाइट पर, जहाँ पर कोई भी कस्टमर कुछ प्रोडक्ट परचेस करता है तो उसको जो है पिन कोड ऐड करना पड़ता है चेक करने के लिए कि वो प्रोडक्ट जो है उसके एरिया में सर्विसेबल है या नहीं। तो दोस्तों कुछ इस तरह का फीचर आप भी अपनी वेबसाइट पर जो है बड़ी ही आसानी से ऐड कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आप मेरी वेबसाइट पर देख रहे हैं, यहाँ पर कोई भी पिन कोड नंबर अगर यूजर इंसर्ट करता है तो उसका जो सिटी और स्टेट और क्या cash on delivery अवेलेबल है, कब तक ये प्रोडक्ट उसके एरिया में पहुंच जाएगा, मतलब उसकी लोकेशन तक डिलीवर हो पाएगा, ये सारी इन्फॉर्मेशन वो चेक कर सकता है। इसके साथ साथ दोस्तों ये Pin Code Checker plugin आपकी ग्रोसरी वेबसाइट या फिर पेंट्री वेबसाइट बनाने के लिए बहुत ही यूजफुल होगा, जहां पर अगर यूजर जो है किसी पिन कोड के हिसाब से शॉपिंग करता है तो जो प्रोडक्ट आपने उस पिन कोड के हिसाब से असाइन किए हैं वो प्रोडक्ट उसको शो करेंगे, और जो प्रोडक्ट आपने जो है एक्सक्लूड किए हैं वो प्रोडक्ट उसको शो नहीं करेंगे। तो दोस्तों कुछ इस तरह का फीचर आप जो है बड़ी ही आसानी से अपनी वेबसाइट पर ऐड कर सकते हैं। इस वीडियो को जो है लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अपनी वेबसाइट पर Pin Code Checker का फीचर ऐड करने के लिए आपको जो है एक plugin इंस्टॉल करनी होगी आपकी वेबसाइट पर। उसके लिए दोस्तों गूगल में आपको सर्च करना है woocommerce पिन कोड या फिर जिप कोड चेकर। अगर आप जैसे ही सर्च करेंगे दोस्तों आपको दूसरी लिंक आ जाएगी जिसमें लिखा हुआ है WooCommerce check pin code and zip code for shipping. इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप क्लिक करते हैं कुछ इस तरह का जो है पेज ओपन हो जाएगा। इस plugin के बारे में नीचे आप जानकारी पढ़ सकते हैं। अगर दोस्तों आप जो है फ्री plugin यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों फ्री plugin में आपको जो है कुछ लिमिटेशंस होंगे फीचर्स के हिसाब से। तो आपको जैसे कि दोस्तों ग्रोसरी वेबसाइट पर फोकस कर रहे हैं या फिर दोस्तों आप जो है कुछ एडवांस फीचर चाहते हैं तो आप जो है इनका प्रीमियम वर्जन यूज़ कर सकते हैं। प्रीमियम वर्जन में आपको जो है कुछ एडवांस फीचर्स मिलेंगे, जैसे कि आप जो है कुछ इस तरह का लेआउट डिजाइन कर सकते हैं जहां पर आप जो है cash on delivery शो कर सकते हैं, कुछ हेल्प टेक्स्ट शो कर सकते हैं, आप जो है पॉपअप शो कर सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों आप जो है प्रोडक्ट एक्सक्लूड कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों अगर आप जो है ग्रोसरी वेबसाइट बना रहे हैं तो जहां पर दोस्तों आपका कोई user pin code number enter करता है तो उसके पिन कोड के नंबर से उसको प्रोडक्ट शो करेंगे, और जो पिन कोड नंबर के हिसाब से आप जो है प्रोडक्ट एक्सक्लूड कर चुके हैं वो प्रोडक्ट उसको शो नहीं करेंगे। तो दोस्तों इस तरह का फीचर आप जो है प्रीमियम plugin में इनके ले सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो है प्रीमियम plugin पर इसके क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है ये पेज ओपन हो जाएगा। ये plugin आपको यहाँ से परचेज कर लेनी है। जैसे कि दोस्तों इस plugin के बारे में और भी इन्फॉर्मेशन पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ से पढ़ सकते हैं। तो जैसे कि दोस्तों ये plugin ऑलरेडी मैंने परचेज करके रखी है और मैंने जो है अपनी वेबसाइट इस plugin को जो है इंस्टॉल कर लिया है। तो इसकी सेटिंग्स कुछ करते हैं। तो सेटिंग्स करने के लिए जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे नीचे चेक कर पा रहे हैं, एक ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे लिखा हुआ WooCommerce check pin code zip code for shipping. यहाँ पे दोस्तों एक सेटिंग्स बटन है, इस पर आपको क्लिक करना है plugin एक्टिवेट करने के बाद। तो दोस्तों सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का पेज आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले इस plugin को आपको जो है इनेबल करना है।
दोस्तों plugin इनेबल करने के बाद आपको जो है पिन कोड की लेंथ यहाँ पर सेट करनी है। तो जैसे कि दोस्तों ये बाय डिफॉल्ट सिक्स डिजिट की है तो आपको इसको जो है डिफॉल्ट रहने देना है। जैसे कि दोस्तों नीचे कुछ ऑप्शंस हैं जिनको आप जो है अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है, जैसे कि यहाँ पर एक पॉपअप का पार्ट है। अगर आप दोस्तों आपके होम पेज पे पॉपअप देना चाहते हैं, मतलब कोई यूजर अगर फर्स्ट टाइम विजिट करता है या फिर जब भी वो विजिट करता है, अगर उसने जो है पिन कोड नंबर एंटर नहीं किया है तो उसको जो है पिन कोड नंबर एंटर करने के लिए उसको पॉपअप शो करता रहे। तो दोस्तों आप ये इनेबल कर सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन है जिसमें लिखा हुआ है एक्सक्लूड प्रोडक्ट्स। जैसे कि दोस्तों अगर आप इसको इनेबल करते हैं, जो जो भी प्रोडक्ट आप पिन कोड नंबर के हिसाब से असाइन करते हैं वो प्रोडक्ट शो करेंगे उसके पिन कोड के हिसाब से। तो दोस्तों ये ऑप्शन आप जो है इनेबल कर सकते हैं। और भी अदर ऑप्शन है जो आप अपने हिसाब से इनेबल कर सकते हैं, उनको लेबल्स दे सकते हैं। तो दोस्तों ये सभी सेटिंग्स करने के बाद आपको एक नीचे ऑप्शन मिल जाएगा जो कि है सेव बटन का, इसको आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही दोस्तों आप सेव करेंगे आपकी plugin जो है एक्टिवेट हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों आपको जो है पिन कोड ऐड करने हैं आपकी वेबसाइट पर। तो पिन कोड ऐड करने के लिए आपको यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में एक ऑप्शन है जिसमें लिखा हुआ है ऐड जिप कोड, इस पर आपको क्लिक करना है। और जो भी पिन कोड नंबर आप ऐड करना चाहते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पर पिन कोड देना है, अगर एरिया देना चाहते हैं तो एरिया दे सकते हैं, सिटी, स्टेट, ये सारी चीज़ें आपको देनी है। अगर दोस्तों आप जो है ग्रॉसरी वेबसाइट बना रहे हैं तो ये ऑप्शन आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाले हैं। जैसे कि डेज के हिसाब से आप बता सकते हैं, टाइम के हिसाब से आप दे सकते हैं। और दोस्तों कितने दिनों में इस पिन कोड नंबर पर आप जो है डिलीवरी देंगे, ये सेटिंग्स आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों आप जो है जो प्रोडक्ट एक्सक्लूड करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे कि दोस्तों हमारा जो है एन नाइन्टी फाइव मास्क है, तो मैं यहाँ पे जो है एन नाइन्टी फाइव लिखता हूँ। तो ये वाला मास्क है, इसको हम जो है यहाँ पर ऐड कर देते हैं। दोस्तों पिन कोड ऐड करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कौन कौन से पिन कोड आपके ऐड हुए हैं। तो जिप कोड लिस्ट में आप क्लिक कर सकते हैं। तो बेसिकली दोस्तों मैंने यहाँ पे जो है उन्नीस हज़ार कुछ पिन कोड नंबर ऐड करके रखे हैं मेरी वेबसाइट पर सभी स्टेट के हिसाब से। तो आपको जो भी पिन कोड रिसेंट हमने ऐड किया है उसको यहाँ पर सर्च करते हैं। तो जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देख रहे हैं एक्सक्लूड प्रोडक्ट में हमारा प्रोडक्ट का आईडी लिखा हुआ है। अभी दोस्तों हम जो है एक नया विंडो ओपन करते हैं, उसमें हम जो है अपनी वेबसाइट को ब्राउज करते हैं। तो जैसे कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ ड्रॉपविला डॉट कॉम। जैसे ही दोस्तों कोई यूजर आपकी वेबसाइट ओपन करेगा तो उसको कुछ इस तरह का पॉपअप आ जाएगा, जहां पर उसको सबसे पहले जो है पिन कोड नंबर एंटर करना होगा। तो यहाँ पे जैसे कि दोस्तों हमने जो है लोकेशन सेलेक्ट किया तो यहाँ पर एक लोकेशन का फील्ड दे रहा है। तो हम यहाँ पे जो है अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेते हैं, जैसे कि महाराष्ट्र है। और हमने जो पिन कोड ऐड किया है जैसे कि four triple zero seven eight, तो इसको आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है जो भी आपका पिन कोड है। जैसे दोस्तों आप जो है हेल्थ प्रोडक्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके यहाँ पे जैसे कि दोस्तों दो प्रोडक्ट दिखाई दे रहे हैं, मतलब मेरे पिन कोड के हिसाब से जो प्रोडक्ट मैंने असाइन किए हैं वो प्रोडक्ट यहाँ पे शो कर रहे हैं। और दोस्तों कोई भी प्रोडक्ट पे मैं क्लिक करता हूँ तो उस पिन कोड के हिसाब से कब तक ये डिलीवर हो जाएगा वो सारी जानकारी आपको प्रोडक्ट पेज पे भी मिल जाएगी। दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको कुछ ही सुझाव या फिर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। और हाँ दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को जरूर Subscribe कीजिए, बिकॉज इस तरह के वीडियोज़ मैं हमेशा आपके लिए लाता रहता हूँ। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू फॉर वॉचिंग.